जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के वीडियो हम सामान्य ज्ञान से संबंधित क्वेश्चन आंसर पढ़ने जा रहे हैं जो बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं। तो चलिए, आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लिया होगा, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी को दबाना ना भूलें और वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए, आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? तो गौतम बुद्ध थे जो, उनके बचपन का नाम था सिद्धार्थ। अगला क्वेश्चन है, भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो कहाँ पर हुई थी ज्ञान की प्राप्ति? तो इसका आंसर है बोध गया में। अगला क्वेश्चन है, पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है? तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर है गुरुमुखी। अगला क्वेश्चन है, भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? तो कौन सा है दक्षिणतम किनारा? तो इसका आंसर है कन्याकुमारी। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? तो जल्दी से बताइए कौन से राज्य में निकलता है सूर्य भारत में सबसे पहले? तो इसका आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है? तो जो इंसुलिन है इसका प्रयोग कौन सी बीमारी के उपचार के लिए होता है? तो इसका आंसर है मधुमेह बीमारी के लिए इस उपचार के लिए इसका प्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन है, रतौंधी किस विटामिन की कमी से होती है? तो कौन सा विटामिन है वह? तो वह विटामिन है ए, ए विटामिन की कमी से रतौंधी होती है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यह तो कि भाई कौन सा विटामिन है जो आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? तो इसका आंसर है विटामिन सी। अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो इसका आंसर होगा विलियम बेंटिंक। अगला क्वेश्चन है, कागज का आविष्कार किस देश में हुआ? तो कौन से देश में हुआ था कागज का आविष्कार? तो इसका आंसर होगा चीन। चीन देश में कागज का आविष्कार हुआ था। अगला क्वेश्चन है, आर्य समाज की स्थापना किसने की? तो वह कौन थे जिन्होंने आर्य समाज की स्थापना की? तो इसका आंसर है स्वामी दयानंद ने। अगला क्वेश्चन, भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो कौन होता है सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति? तो इसका आंसर होगा राष्ट्रपति होता है। अगला क्वेश्चन, बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो बिहू है यह किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? तो इसका आंसर होगा असम। अगला क्वेश्चन है, पोंगल किस राज्य का त्योहार है? तो पोंगल कौन से राज्य का त्योहार है? तो इसका आंसर होगा तमिलनाडु। अगला क्वेश्चन है, गिद्दा और भंगड़ा किस राज्य के लोक नृत्य हैं? तो जो गिद्दा और भंगड़ा है यह किस राज्य के लोक नृत्य हैं? तो इसका आंसर होगा पंजाब राज्य के। अगला क्वेश्चन है, टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया? तो कौन थे वह जिन्होंने टेलीविज़न का आविष्कार किया? तो इसका आंसर जॉन लोगी बेयर्ड। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? तो कौन थी भारत की पहली महिला शासिका? तो इसका आंसर होगा सुल रजिया सुल्तान। अगला क्वेश्चन है, मछली किसकी सहायता से सांस लेती है? तो किसकी सहायता से सांस लेती है मछली? तो इसका आंसर है गलफड़ों। गलफड़ों की सहायता से सांस लेती है मछली। अगला क्वेश्चन है, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? तो कौन थे वह जिन्होंने इंकलाब जिंदाबाद का नारा दिया? जल्दी से बताइए क्या होगा इसका आंसर। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका आंसर होगा भगत सिंह ने। अगला क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब और कहाँ हुआ? तो जल्दी से बताइए कब हुआ था जलियांवाला हत्याकांड और कहाँ हुआ था? तो इसका आंसर है 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था और कहाँ पर? अमृतसर में। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की थी? तो जल्दी से बताइए वह कौन सा दल है जिसकी सुभाष चंद्र बोस ने स्थापना की थी? तो इसका आंसर होगा फॉरवर्ड ब्लॉक। अगला क्वेश्चन है, पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा लाला लाजपत राय। अगला क्वेश्चन है, सैंडर्स की हत्या किसने की थी? तो कौन थे भाई जिन्होंने सैंडर्स की हत्या की थी? तो इसका आंसर है भगत सिंह। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका आंसर होगा मंगल पांडे। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो जल्दी से बताइए कौन थी भारत की पहली महिला राज्यपाल? तो इसका आंसर है सरोजिनी नायडू। अगला क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी? तो कौन थी जो दो बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली? तो इसका आंसर होगा संतोष यादव। अगला क्वेश्चन है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो वह कौन थे जिन्होंने जिनके द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई? तो इसका आंसर है राजा राम मोहन राय। अगला क्वेश्चन है, स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? तो क्या था स्वामी दयानंद सरस्वती जी का मूल नाम? तो इसका आंसर है मूल शंकर। अगला क्वेश्चन है, वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? तो कौन थे जिन्होंने यह नारा दिया है? तो इसका आंसर होगा दयानंद सरस्वती। अगला क्वेश्चन है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? तो कौन थे वह जिन्होंने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की? तो इसका आंसर होगा स्वामी विवेकानंद जी ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है, वास्को डी गामा भारत कब आया? तो कब आया था वास्को डी गामा भारत? तो इसका आंसर है चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? तो जो वास्को डी गामा था यह कहाँ का रहने वाला था? तो इसका आंसर होगा पुर्तगाल का। अगला क्वेश्चन, हवा महल कहाँ स्थित है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हवा महल कहाँ पर स्थित है? तो इसका आंसर होगा जयपुर में। अगला क्वेश्चन है, सिख धर्म का संस्थापक किस सिख गुरु को माना जाता है? तो कौन से सिख गुरु को सिख धर्म का संस्थापक माना जाता है? तो इसका आंसर होगा गुरु नानक जी को। अगला क्वेश्चन है, सिखों का प्रमुख त्योहार कौन सा है? तो कौन सा है सिखों का प्रमुख त्योहार? तो इसका आंसर होगा बैसाखी। बैसाखी सिखों का प्रमुख त्योहार। अगला क्वेश्चन है, लोह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है? तो किसको कहा जाता है लोह पुरुष? तो इसका आंसर होगा सरदार पटेल को लोह पुरुष कहा, महापुरुष कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, नेताजी किस महापुरुष को कहा जाता है? तो किसको कहा जाता है नेताजी? तो इसका आंसर है सुभाष चंद्र बोस जी को नेताजी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का क्या नाम है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए क्या होगा इसका आंसर। तो इसका आंसर होगा विजय घाट। अगला क्वेश्चन है, महाभारत के रचयिता कौन हैं? तो कौन है महाभारत के रचयिता? तो इसका आंसर है महर्षि वेदव्यास। अगला क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी? तो कौन थे वह जिन्होंने अर्थशास्त्र नामक पुस्तक लिखी है? तो इसका आंसर होगा चाणक्य कौटिल्य। अगला क्वेश्चन है, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया? तो जल्दी से बताइए कौन थे वह जिन्होंने जय जवान और जय किसान का नारा दिया था? तो इसका आंसर है लाल बहादुर शास्त्री जी। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष कौन था? तो कौन थे संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष? तो इसका आंसर है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो कौन थे प्रारूप समिति के अध्यक्ष? तो इसका आंसर है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। अगला क्वेश्चन है, विश्व रेड क्रॉस दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो कब मनाया जाता है विश्व रेड क्रॉस दिवस? तो इसका आंसर होगा आठ मई को। अगला क्वेश्चन है, सूर्योदय का देश के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है? तो कौन सा देश प्रसिद्ध है? तो इसका आंसर है जापान। जापान देश सूर्योदय का देश के नाम से प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो कौन सी तिथि को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस? तो इसका आंसर है आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो जल्दी से बताइए कमेंट में इसका आंसर क्या होगा कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो इसका आंसर होगा गोवा। अगला क्वेश्चन है, ओणम किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? तो जो ओणम है यह किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? तो इसका आंसर होगा केरल। केरल राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यह कि दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी? तो इसका आंसर होगा 1911 में। अगला क्वेश्चन है, सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यह कि सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो इसका आंसर होगा शुक्र ग्रह सबसे चमकीला ग्रह है। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? तो कौन सा है भारत का राष्ट्रीय पशु? तो इसका आंसर है बाघ। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर होगा मोर। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? तो जल्दी से बताइए, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? तो इसका आंसर होगा गंगा डॉल्फिन। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? तो इस, इसका आंसर तो सबको ही पता होगा कि भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है। तो इसका आंसर है आम। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? तो भारत का जो राष्ट्रीय फूल है वह है कमल। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पेड़ कौन सा है? तो जल्दी से बताइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पेड़ कौन सा है? तो इसका आंसर होगा बरगद। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो जल्दी से बताओ, भारत का राष्ट्रीय खेल क्या होगा?
इसका आंसर क्या है? तो इसका आंसर है हॉकी। अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय झंडे की लंबाई और चौड़ाई में अनुपात कितना होता है? तो कितना अनुपात होता है? तो इसका आंसर होगा तीन अनुपात दो। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय राष्ट्रगान किसने लिखा? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वह कौन थे जिन्होंने भारत का राष्ट्रगान लिखा? तो इसका आंसर है रविंद्रनाथ टैगोर। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है? तो कौन सा है भारत का राष्ट्रीय गीत? तो इसका आंसर है वंदे मातरम। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय गीत किसने लिखा? तो कौन थे जिन्होंने भारत का राष्ट्रीय गीत लिखा? तो इसका आंसर है बंकिम चंद्र चटर्जी। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता सबसे पहले किसने कहा? तो कौन थे वह जिन्होंने महात्मा गांधी को सबसे पहले राष्ट्रपिता कहा था? तो इसका आंसर होगा नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने। अगला क्वेश्चन है, हमारा राष्ट्रीय पंचांग कौन सा है? तो जल्दी से बताइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हमारा राष्ट्रीय पंचांग कौन सा है? तो इसका आंसर होगा शक संवत। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रगान गाने की अवधि कितनी है? तो जो राष्ट्रीय गान है इसको गाने की अवधि कितनी है? तो इसकी गाने की अवधि है बावन सेकंड। अगला क्वेश्चन है, रेडियो एक्टिवता की खोज किसने की थी? तो जल्दी से बताइए कौन थे वह जिन्होंने रेडियो एक्टिवता की खोज की थी? तो इसका आंसर है हेनरी बेकरल ने। अगला क्वेश्चन है, पेसमेकर का संबंध शरीर के किस अंग से है? तो कौन से अंग से है इसका संबंध? तो इसका संबंध है हृदय से। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर की मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा पीयूष ग्रंथि को। अगला क्वेश्चन है, कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा है? तो जल्दी से कमेंट में आंसर दीजिए, क्या होगा इसका आंसर कि कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा है? तो इसका आंसर होगा हीरा। अगला क्वेश्चन है, एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? तो एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? तो इसका आंसर है रॉन्टजन ने। अगला क्वेश्चन है, किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वह धातु कौन सी है जिसका प्रयोग सर्वप्रथम मानव द्वारा किया गया था? तो इसका आंसर है तांबा। अगला क्वेश्चन है, अंतरिक्ष यात्री को बाह्य आकाश कैसा दिखाई देता है? तो जल्दी से कमेंट में आंसर दीजिए, क्या होगा इसका आंसर?
कि अंतरिक्ष यात्री को बाह्य आकाश कैसा दिखाई पड़ता है? तो इसका आंसर है काला। अगला क्वेश्चन है, दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? तो जल्दी से आंसर दीजिए कि दूरबीन का आविष्कार किसने किया था। तो इसका आंसर होगा गैलीलियो ने। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली स्थित महात्मा गांधी की समाधि का नाम क्या है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर कमेंट में बताइए क्या होगा इसका आंसर कि दिल्ली स्थित महात्मा गांधी की समाधि का क्या नाम है? तो इसका आंसर होगा राजघाट। अगला क्वेश्चन है, भारत में पहली रेल कहाँ से कहाँ तक चली? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जल्दी से आंसर दीजिए कमेंट में कि भारत में पहली रेल कहाँ से कहाँ तक चली। तो इसका आंसर है बम्बई, जो वर्तमान में मुंबई है, से थाने तक। अगला क्वेश्चन है, भारत में पहली बार मेट्रो रेल सेवा किस नगर में आरंभ की गई थी? तो जल्दी से आंसर कमेंट में बताइए कि वह कौन सा नगर है जहां पर भारत में पहली बार मेट्रो रेल सेवा आरंभ की गई थी। तो इसका आंसर है कोलकाता। अगला क्वेश्चन है, भारत में रेल का आरंभ किस सन में हुआ? तो कौन से सन में रेल का आरंभ हुआ था? तो इसका आंसर होगा अठारह सौ तिरपन में रेल का आरंभ हुआ था भारत में। अगला क्वेश्चन है, प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? तो जल्दी से कमेंट में आंसर बताइए क्या होगा इसका आंसर कि प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? तो इसका आंसर होगा स्क्वाड्रन लीडर राकेश शर्मा, अठारह सौ सॉरी उन्नीस सौ चौरासी में। अगला क्वेश्चन है, भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो कौन थी भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री? तो इसका आंसर है श्रीमती सुचेता कृपलानी। अगला क्वेश्चन, हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो कौन थे हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री? तो इसका आंसर है पंडित भगवत दयाल शर्मा जी, जे हरियाणा के प्रथम मुख्यमंत्री थे। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर बताइए कमेंट में कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई। तो क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर है 24 अक्टूबर 1945 में। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो कहाँ पर स्थित है संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय? तो इसका आंसर है न्यूयॉर्क में स्थित है संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव कौन थे? तो कौन थे पहले महासचिव संयुक्त राष्ट्र संघ के?
तो इसका आंसर है त्रिगवेली। अगला क्वेश्चन है, इस समय संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने देश सदस्य हैं? तो कितने देश सदस्य हैं? तो इसका आंसर होगा एक सौ तिरानवे। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के कितने देश सदस्य होते हैं? तो कितने देश सदस्य होते हैं, जल्दी से बताइए कमेंट में आंसर। तो इसका आंसर है पंद्रह। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के कितने देश स्थायी सदस्य हैं? तो कितने देश स्थायी सदस्य हैं? तो इसका आंसर है पाँच। पाँच देश स्थायी सदस्य हैं। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? तो कहाँ पर स्थित है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय? तो इसका आंसर है द हेग हॉलैंड में। द हेग हॉलैंड में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय स्थित है। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र महासभा में हिंदी में भाषण देने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो कौन थे संयुक्त राष्ट्र महासभा में हिंदी में भाषण देने वाले भारतीय? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यह। तो इसका आंसर होगा अटल बिहारी वाजपेयी। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य कितने वर्ष के लिए चुने जाते हैं? तो कितने वर्ष के लिए चुने जाते हैं? तो इसका आंसर है दो वर्ष। दो वर्ष के लिए चुने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ का एक सौ तिरानवेवा सदस्य कौन सा देश बना था? तो वह कौन सा देश है जो एक सौ तिरानवेवा सदस्य बना था संयुक्त राष्ट्र संघ का? तो इसका आंसर है दक्षिण सूडान। अगला क्वेश्चन है, किस विटामिन की कमी से खून का रुकाव बंद नहीं होता है? तो जल्दी से बताइए कौन से विटामिन की कमी से खून का रुकाव बंद नहीं होता? तो इसका आंसर है विटामिन के। अगला क्वेश्चन है, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो हिंदी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो इसका आंसर है चौदह सितंबर को। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और आप हमें कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसा लगा। हम निरंतर ही ऐसे ही वीडियो अपलोड करते रहेंगे। आप बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद।